Alright guys, no controversy, no personal stories, आपको इस चैनल पे only body building related updates and knowledge मिलेगा एंड आई होप कि रिटर्न में मुझे भी आपसे कुछ नॉलेज मिलेगा। यही इस चैनल का पर्पज़ है। तो चलिए चालू करते हैं आज का टॉपिक। दोस्तों मैं जब 2021 के टॉप 5 देख रहा था, मैं एनालिसिस जब कर रहा था तो दोस्तों मुझे Raymond Almonds and Erin Banks की फिजिक लगभग सेम दिख रही थी, उनकी हाइट या फिर स्ट्रक्चर कह सकते हो, बट जस्ट रेमंड आलमंड्स की कंडीशन में थोड़ा बहुत इशू हर टाइम पे होता है और जो erin banks है वो हर टाइम अपना पीक करने में बहुत जाने जाते हैं। तो दोस्तों बहुत चांसेस है कि अगर Raymond Almonds shredded to bone physique लेके आएंगे, अगर फील्ड कंडीशन लेके आएंगे, देन उनका कंपैरिजन डेफिनेटली erin banks के साथ हो सकता है। फ्रंट की बात अगर मैं करूँ तो बिकॉज बैक से तो erin banks डोमिनेट करते सबको एंड वो एक नेक्स्ट लेवल पे खड़े खुद को स्टैंड करते हैं। तो दोस्तों अगर फ्रंट पोज की बात की जाए देन आप देख सकते हो कि दोनों की बॉडी कितनी सिमेट्रिकल है एंड दोनों एथलीट को देख के आप पता लगा सकते हो कि ये मेंस फिजिक के एथलीट है, बिकॉज उस तरीके से बॉडी की सिमेट्री, बॉडी का प्रोपोर्शन उन्होंने मेंटेन करके रखा है। बट अगर कोर की बात करें देन दोस्तों erin banks का जो कोर है वो हर टाइम पे स्ट्रॉन्ग आता है एंड ओवरऑल बिल्ड कंडीशन उनकी दिखाई मिलती है। तो दोस्तों ये जो फोटो है उनके लाइफ का सबसे बेस्ट फॉर्म है, जैसे कि erin banks का ये बॉस्टन प्रो था, रेमंड आलमंड्स का ये 2019 का ओलंपिया था जिसमें कि वो ओवरऑल विनर हुए थे मेंस फिजिक के। तो दोस्तों अगर बात की अपर बॉडी की देन ओवरऑल अच्छी फिजिक है, रेमंड आलमंड्स की भी टाइट फिजिक आ गई थी। तो जो दोस्तों erin banks की कंडीशन थी वो उनसे कह सकते हो आप 3-4 लेवल अप थी, बिकॉज जो उनके शोल्डर का सेपरेशन है वो ज़्यादा दिखाई देता है यहाँ पर रेमंड आलमंड्स की तरफ से। पर दोस्तों अगर इस साल वो अगर फील्ड कंडीशन दिखाई देते, अगर शोल्डर को और थोड़ा वाइड करते तो डेफिनेटली फ्रंट से वो स्टैंड कर सकते erin banks के साथ। बट अभी के लिए फिलहाल erin banks बहुत ही आगे चल रहे हैं, बिकॉज जो उनके ऑब्लिक्स के सेरेटस मसल आप देख सकते हो लैट्स के साथ जो जुड़े हुए हैं, जो इंसर्शन है वो एक जेनेटिकली गिफ्टेड है एंड उन्होंने हार्ड वर्क से खुद को बहुत ज़्यादा पुश करा है। अगर चेस्ट की बात करोगे देन चेस्ट ब्रॉड आती है erin banks की, साथ ही साथ जो रेमंड आलमंड्स की चेस्ट है वो भी फुलर आती है। बट मुझे लगता है कि उनको अपर चेस्ट में मास ऐड करना ज़रूरी है। तो फ्रंट से सिमेट्रिकल बॉडी दिखती है। और दोस्तों जो मेंस फिजिक का क्राइटेरिया है एंड मेंस फिजिक का प्रोपोर्शन सिमेट्री फीटे पर है, वो मुझे लगता है कि erin banks यहाँ पे कामयाब हो सकती है जजेस को अट्रैक्ट करने में। एंड डेफिनेटली 2021 में भी अगर इस एक तरह से देखो तो रेमंड आलमंड्स उनसे हारे ही थे, इसकी वजह से erin banks सेकंड पोजीशन पे आ गए थे। तो इस साल काफ़ी लोग उनका कंपैरिजन डायरेक्टली Brandon Handrikson के साथ करें, सब लोग कहते हैं कि erin banks इस टाइम जीत सकते हैं। So guys yes definitely he can win, because उनका जो बैक है वो स्ट्रॉन्ग पॉइंट एंड फ्रंट से तो वो बीट करते हैं। जस्ट उनका इशू है पोजिंग एंड रिप्रेजेंटेशन का, वो भी उन्होंने सुधारा था अपने बोस्टन प्रो में या फिर आर्नोल्ड क्लासिक 2022 में आप देख सकते हो उन्होंने एक अच्छी खासी इंप्रूवमेंट करी थी अपनी पोजिंग एंड रिप्रेजेंटेशन में। तो दोस्तों इस साल बहुत ही मज़ा आएगा, बिकॉज कंडीशन का तो उनका नो डाउट कोई भी इशू नहीं हो सकता। और अगर रेमंड आलमंड्स की बात करी जाए देन मुझे लगता है कि उनको फील्ड आना होगा। अगर उनको मेंस फिजिक डिवीजन में अपना टाइटल दोबारा डिफेंड करना है तो डेफिनेटली उनको कंडीशन शो करनी होगी, बिकॉज मसल मास चाहे भी कितना भी गेन कर लो आप, बट आपको कंडीशन ऑन पॉइंट रखनी होगी, बिकॉज यही मेंस फिजिक का फर्स्ट क्राइटेरिया है। उसके बाद वी टेपर तो उनका अच्छा है, जस्ट मुझे लगता है कि शोल्डर उनके और ज़्यादा ब्रॉड होने चाहिए यहाँ पर। बस फ्रंट से गाइज मुझे लगता है कि ज़्यादा फासला नहीं है, बट स्टिल इस टाइम के लिए erin banks उनसे बहुत ही आगे चल रहे हैं। सेकेंडली गाइज हम बात करते हैं बैक पोज की एंड सारे बॉडी बिल्डिंग लवर्स में जानना चाहता हूँ कि आपको क्या लगता है कि बैक में मेंस फिजिक में जजिंग क्राइटेरिया क्या होता है, क्या देखते हैं। मेरे हिसाब से तो दोस्तों बैक पोज में डेंसिटी देखते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल, उसके बाद देखते हैं डिटेलिंग, उसके बाद देखते हैं थिकनेस। तो दोस्तों अगर density plus thickness plus detailing की बात करी जाए देन ओवरऑल जो erin banks है वो नेक्स्ट लेवल पे खड़े हैं। No comparison with Raymond Almonds and no other athlete in the world right now, because जो उनके बैक है उन्होंने सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट करके रखा है, जैसे कि बिग रैमी ने अपने लेग्स करे रखे हैं, ओवरऑल बॉडी की साइज करके रखी है, उसे कोई टच भी नहीं कर सकता। एग्जैक्टली erin banks ने भी वैसा ही किया अपने फिजिक के साथ, अपने बैक के साथ। बट दोस्तों अगर रेमंड आलमंड्स अपने बैक पे काम करते हैं डेफिनेटली फ्यूचर में बैक अच्छी बन सकती है, बिकॉज अच्छी खासी विड्थ है उनके बैक में, बट स्टिल डिटेलिंग नहीं है, डेंसिटी नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे नो कंपैरिजन। तो दोस्तों हमेशा से मुझे लगता है कि erin banks आगे ही चलेंगे एंड अगर कंपैरिजन Brandon Handrikson के साथ भी करा जाए देन डेफिनेटली वो बैक में भी उनसे आगे जा सकते हैं। और जो मेन फिजिक का जो फ्लो है वो Brandon Handrikson की फिजिक में लास्ट ईयर ज़्यादा अच्छा लग रहा था, बट इस साल देखते हैं erin banks क्या लाते हैं एंड पोजिंग प्रेजेंटेशन में क्या चेंजेस करते हैं। All body building lovers, let's talk about posing routine. And दोनों एथलीट की पोजिंग आप देख सकते हो, तो दोनों एथलीट खूबसूरती से पोजिंग करते हैं, एक मॉडल वाला लुक कैरी करते हैं एंड ओवरऑल फ्रेम अच्छी आती है। बट जो रेमंड आलमंड्स है वो सीधे खड़े रह के पोज हिट करते हैं, इसकी वजह से उनकी जो फ्रेम है वो बहुत ज़्यादा वाइड यहाँ पे दिखाई मिलती है। At the same time Erin Banks की फ्रेम कुछ अलग तरीके से दिखती है बिकॉज वो साइड एंगल से खड़े रहते हैं, but at the same time जो उनके ऑब्लिक्स है वो नेक्स्ट लेवल पे जजेस का ध्यान अट्रैक्ट करते हैं। तो मुझे लगता है कि दोनों एथलीट को पता है कि अपनी स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स किस तरीके से और ज़्यादा हाईलाइटेड करके दिखाना है। और जब वो बैक के लिए ट्रांजिशन लिखते हैं गाइज, बैक ट्रांजिशन में देख सकते हो कि जो सारी मसल्स है बैक के लोअर बैक से लेकर अपर बैक तक और रियर डेल्ट की अगर बात करूँ तो सारे मसल्स erin banks यहाँ पर स्क्वीज करते हैं एंड जो रेमंड आलमंड्स है वो भी ओवरऑल बैक को स्क्वीज करते हैं। बट दोस्तों बैक कंप्लीट erin banks की है, ओवरऑल डिटेलिंग भी उनके बैक में अच्छी है, इसकी वजह से जो उनकी पोजिंग है वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है। एंड फिर से जब वो ट्रांजिशंस लेते हैं तब रेमंड आलमंड्स अपने लेफ्ट साइड के ऑब्लिक स्क्वीज करते हैं एंड अपना हाथ अपने थाई पे रखते हैं, इसकी वजह से जो उनको कॉन्ट्रैक्शन मिलता है उनके ऑब्लिक्स को, वो एक अच्छा लुक कैरी करता है एंड उनकी फ्रेम और ज़्यादा खूबसूरत दिखनी मिलती है। एंड बैक पोज हिट करने के बाद जो erin banks अपने बैक को फिर से खोलते हैं उसकी वजह से उनकी बैक और ज़्यादा खूबसूरत लगती है एंड एक, अ, उनके लिए आप कह सकते हो कि एक उनका और ज़्यादा बेस्ट एडवांटेज उनके फिजिक को देता है। उसके बाद फिर से वो अपने ऑब्लिक्स को स्क्वीज करते हैं। तो इस तरीके से दोनों एथलीट पोजिंग करते हैं। एंड पोजिंग की बात करें तो इन दोनों एथलीट की पोजिंग ऑन पॉइंट है, मुझे नहीं लगता कि पोजिंग में कोई, अ, इशू है दोनों के, बट स्टिल फिजिक अगर बात करी जाए देन इस सिचुएशन पे erin banks से फिजिक नेक्स्ट लेवल पे है एंड डेफिनेटली इस साल भी वो बाजी मारेंगे एंड रेमंड आलमंड्स, अ, को हरा सकते हैं बिकॉज उनकी बैक कंप्लीट आती है। So guys that's all about today's comparison video. And दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा let me know in comment section. आपका क्या व्यू है, आपको क्या लगता है कौन सा एथलीट बेहतर है, आप डेफिनेटली comment सेक्शन में बता सकते हो। अगर मैंने कुछ गलती करी होगी then point out me in comment section.
तो दोस्तों don't forget to subscribe my YouTube channel and don't forget to like this video. ऐसे कंटेंट अभी और ज़्यादा आएंगे बिकॉज अभी सोलह दिन बचे ओलंपिया के लिए।